तो बच्चों, चाहे आपका सीबीएसई बोर्ड हो ट्वेल्थ में या फिर कोई स्टेट बोर्ड हो, आपके मन में एक सवाल जरूर होगा कि यार मेरे को NEET भी देना है, बोर्ड्स भी देना है, और इस साल आप दोनों चीजें अच्छे से क्रैक करना चाहते हो कि CBSE में मार्क्स भी अच्छे आ जाएं जिससे घर वाले भी खुश रहें, और NEET में सिलेक्शन हो जाए तो चार चांद लग जाए, मेडिकल कॉलेज भी पहुंच जाओ। पर सबसे बड़ा सवाल है कि इन दोनों की Preparation को बैलेंस कैसे करना है, Manage कैसे करना है, वही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले बेटा कुछ फैक्ट्स। जो CBSE Boards का एग्जाम आया था, जो पेपर आया था लाइक 2024 में, वो कहीं से भी उसका लेवल जो था ना वो NEET से कम नहीं था। अगर आप उस पेपर को ध्यान से देखोगे और उसको सॉल्व करने बैठोगे तो कई क्वेश्चंस उसमें काफी ट्रिकी भी देखे गए थे, जो कि शायद NEET में भी नहीं होते उतने ट्रिकी। तो इसलिए ऐसा मत सोचना कि इसका लेवल कम है और इसका लेवल ज्यादा है। NEET का लेवल, CBSE का लेवल बहुत डिफरेंस नहीं है। तो तैयारी ना आपको NEET वाली ही करनी है। यानी कि आप क्या करेंगे मैं आपको बताता हूं। आप सबसे पहले बेटा जहां से भी पढ़ रहे हैं, आपने ऑब्वियसली कहीं ना कहीं कोचिंग क्लासेस ज्वाइन कर रखी होंगी, तो आप बेटा बढ़िया से अपनी क्लासेस को अटेंड करो, ठीक है ना। और क्लास के अंदर ना कंसेप्ट को क्लियर करने पे फोकस रखो आप। और ये मैं सिर्फ फिजिक्स के लिए नहीं कह रहा बेटा, ये केमिस्ट्री के लिए भी ट्रू है और बायो के लिए भी ट्रू है, क्योंकि आप जितना कंसेप्ट को क्लियर रखेंगे ना आपको उतना पढ़ने में मजा आता है, और कंसेप्ट क्लियर होता है तो सारे क्वेश्चन बनते हैं, चाहे डिफिकल्ट हो चाहे आसान हो। रटी हुई चीजों से आप थोड़े बहुत नंबर ले आएंगे, बट कंसेप्ट अगर क्लियर है तो आप ज्यादा परफॉर्म करते हो। कंसेप्ट क्लैरिटी पे बढ़िया सा फोकस रखो, अच्छे से प्रैक्टिस क्वेश्चंस लगाओ और बेटा अच्छे से नोट्स प्रिपेयर करते हुए चलो, क्योंकि जो नोट्स आप तरीके से बना रहे हैं, लेट्स से NEET के लिए भी बना रहे हैं, वो आपको बोर्ड्स Preparation में भी काम आएगा। जब आपका एग्जाम है उससे पहले आप एक बार रिवाइज करके जाएंगे, that will really help you out. तो ऐसा मत समझना कि दोनों की पढ़ाई अलग अलग है। सबसे पहले तो ये मिसकंसेप्शन हटा दो बेटा। अब देखो प्रोसेस क्या है। आपने दे बेटा अटेंड किया क्लास, है ना, आपका नोट्स बन गया, क्लास नोट्स बन गया, आपके सर ने आपको सारी चीजें एनसीईआरटी को डिकोड करके पढ़ा दिया, क्योंकि आप क्लास में क्या करते हो, आपके टीचर आपकी एनसीईआरटी को आपके लिए डिकोड कर देते हैं, जो शायद आपके लिए करना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि एनसीईआरटी की लैंग्वेज थोड़ी सी ऐसा कहते हैं कि थोड़ी टफ है, है ना, स्पेशली फिजिक्स में बच्चा ज्यादा परेशान हो जाता है। तो वो आपको डिकोड करके हम सारा कुछ दे देते हैं, आपने अटेंड किया, आपने कंसेप्ट क्लियर कर लिया, हो गया। अब आपको एक बार ना एनसीईआरटी रिवाइज करनी है। जो सर ने पढ़ाया है वही चीजें वहां पे लिखी हैं एक डिफिकल्ट भाषा में। सर ने आसान भाषा में पढ़ाया, वहां डिफिकल्ट भाषा में लिखा है। पहले पढ़ने जाओगे एनसीईआरटी, ज्यादा कुछ नहीं पल्ले पड़ेगा, लेकिन अगर आप एक बार क्लास कर लोगे, सब कुछ सीख लोगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लोगे, आपने अपने नोट्स बना लिए, अपने हैंड रिटन, फिर आप एक बार ना एनसीईआरटी की रिवीजन करो। एनसीईआरटी पढ़ना नहीं, रिवाइज करना है कि मेरा topic आता है मुझे, अगर उसमें लिखा हुआ है कि न्यूटन सेकंड लॉ क्या होता है, मुझे आता है, मैं तो बस अब देख रहा हूं कि एनसीईआरटी ने लिखा कैसे उस चीज को, ताकि जब मेरा बोर्ड्स का एग्जाम आएगा तो मुझे एक आइडिया होना चाहिए ना कि कैसे प्रेजेंट करना है आंसर को। तो एक लिखने का तरीका आए, सेंटेंस फॉर्मेशन आ जाए, क्योंकि डेफिनेशंस भी पूछे जाते हैं बेटा, फिर डेरिवेशंस पूछे जाते हैं, उन सब चीजों का आपको रिवीजन यहां से करना है, ठीक है ना। तो आप करेंगे डेफिनेशंस, एक बार ढंग से देख लेंगे क्या क्या है, है ना।
जो डेरिवेशन इंपॉर्टेंट है वो आपको बता दिया जाता है बोर्ड्स के लिए, वो आप कर लेंगे बेटा। प्रॉब्लम सॉल्व कर लेंगे, जो एग्जाम्पल्स हैं एनसीईआरटी में और जो एनसीईआरटी में बैक एक्सरसाइज है वो सब आप सॉल्व कर लोगे। तो इससे आपका ना NEET का Preparation भी और ज्यादा स्ट्रांग हुआ और आपका बोर्ड्स का Preparation भी हो गया। तो ऐसे आपका बैलेंस बन जाएगा और Preparation एक सही ट्रैक पे चलती रहेगी। लेकिन जो क्लासेस आप कर रहे हैं ये सोच के मत करना कि ये सिर्फ NEET के लिए है या सिर्फ बोर्ड्स के लिए है। सिलेबस तो सेम ही है बेटा, जो आप वहां पे कर, कर रहे हो ना क्लास में, अच्छे से डीप में एक एक चीज पढ़ लो ताकि NEET का भी कवर हो जाए और बोर्ड्स का भी सब कुछ कवर हो जाए। बस उसके बाद एक बार एनसीईआरटी में रिवीजन मारा, डेफिनेशन देखा, डेरिवेशन देखा, प्रॉब्लम सॉल्व किए, काम खत्म, और उसके बाद टेस्ट आपको देते रहना है रेगुलरली। तो किसी भी चैप्टर की एनसीईआरटी कब पढ़नी है? जब वो चैप्टर आपके क्लास में खत्म हो जाए उसके बाद पढ़ो, ज्यादा मजा आएगा, ज्यादा समझ आएगा। ठीक है, ये प्रोसेस आप फॉलो करिए। अब हमारे पास आपके लिए कुछ बढ़िया से न्यूज है। वो न्यूज क्या है बेटा? अभी आपके Midterm एग्जाम आ रहे होंगे, चाहे आप नाइन्थ में हैं, चाहे टेंथ में हैं, चाहे आप इलेवेंथ में हैं, चाहे ट्वेल्थ में हैं। हमारे ज्यादातर बच्चे इलेवेंथ और ट्वेल्थ में होंगे, उनकी बात करते हैं। तो बेटा आपके अभी Midterm एग्जाम आ रहे होंगे। Midterm एग्जाम के लिए जो बोर्ड्स के Midterm एग्जाम है उसके लिए हमने क्रैश कोर्स लॉन्च कर दिया है ताकि आप अगले टॉपर बन जाएं। ठीक है ना। क्रैश कोर्स में क्या होगा, आप एग्जाम रेडी हो जाएंगे जस्ट एक महीने में, लगभग एक महीने में पूरा सिलेबस आपको करा के एग्जाम रेडी कर देंगे हम लोग। ठीक है। देन बेटा prepare with India top teachers. Obviously आप vedantu की क्वालिटी जानते हैं, टीचर्स की क्वालिटी जानते हैं, अपनी प्रोग्रेस ट्रैक कर पाओगे परफॉर्मेंस रिपोर्ट से। आप टेस्ट दोगे, रिपोर्ट आपके पास आ जाएगी बेटा। इंश्योर कॉम्प्रहेंसिव Preparation है ना, cover all chapters and concept, get access to chapter level test. ठीक है यार, वो फीचर्स पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। बेसिकली आपकी बढ़िया Preparation करवा देंगे और टेस्ट लेके आपको परफॉर्मेंस रिपोर्ट देके दिखा देंगे कहां क्या गलती कर रहे हो, क्या सुधारना है, कहां स्ट्रांग हो, कहां वीक हो, सारा कुछ कॉम्प्रहेंसिव तैयारी करा देंगे। ठीक है, तो बस अपने बोर्ड्स के लिए आप तैयार करना चाहते हैं तो इसमें आप एनरोल कर लीजिएगा। ठीक है बेटा, ये देखो क्लास नाइन्थ की फीस है, ठीक है, कुछ बारह सौ निन्यानवे। आप नाइन्थ के नहीं है, टेंथ के नहीं है, अगर आप इलेवेंथ के हैं तो पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, इलेवेंथ के हैं तो पंद्रह सौ, ट्वेल्थ के हैं तो भी पंद्रह सौ, पंद्रह सौ रुपए में आपको पूरा क्रैश कोर्स मिल रहा है बेटा, और मिड टर्म की पूरी तैयारी आपकी हो जाएगी बैठे बिठाए। ठीक है, अच्छा टेस्ट वेस्ट भी है, देखो आप इलेवन ट्वेल्थ की अपन बात करते हैं, मैथ्स का भी छोड़ देते हैं। अच्छा अच्छा पीसीएमबी अगर हुआ तो चार पार्ट टेस्ट उसके हैं बेटा, फिर आपके फिजिक्स के बारह सेशंस होंगे, दो फुल टेस्ट होंगे मिड टर्म वाले, ठीक है ना। केमिस्ट्री के बारह सेशंस हैं, बायोलॉजी में बारह सेशन हैं, डेढ़ घंटे का सेशन होगा डेली, है ना, totalling 75 hours of teaching. ठीक है बेटा, तो इस तरीके से पूरा हम आपकी बढ़िया से तैयारी करा देंगे। आप पूछेगा सर मेरा तो स्कूल होता है सर, सेशन कब करूंगा? तो बेटा सेशन की टाइमिंग इवनिंग में है, आप जब स्कूल से आ जाते हो 5:30 से 7, 7:15 से 8:45। तो अगर कुछ नहीं पढ़ा है बोर्ड्स में, टेंशन हो रही है कहीं Midterm में फेल तो नहीं हो जाऊंगा, नंबर तो कम नहीं आ जाएंगे, टेंशन मत लो, क्रैश कोर्स ज्वाइन करो, बढ़िया तैयारी करो, Midterm की भी बढ़िया तैयारी और आगे की भी बोर्ड्स की बढ़िया तैयारी, है ना। तो बोर्ड्स की टेंशन खत्म, हमारे साथ। हमारे रिजल्ट भी बहुत अच्छा रहे हैं बेटा, आपको पता ही होगा, Vedantu always believes in good results और वो हमारे आते रहते हैं। हम चाहेंगे आपकी भी फोटो ऐसे लग जाए अगली बार, तो आओ क्रैश कोर्स ज्वाइन करो। लिंक बेटा आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस लिंक में जाना और फिर आप बढ़िया से वहां पे एनरोल करके अपना पढ़ाई शुरू कर देना, ठीक है ना। तो यहाँ पे डेट लिखी है क्या, कब से शुरू हो रहा है? अच्छा, वो आपको लिंक में मिल जाएगा, ठीक है ना, वो आपको लिंक में मिल जाएगा, ठीक है। चलो मिलते हैं बेटा, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye, have a nice day, see you soon, good bye.